देखिए, एक सपने के टूटकर चकनाचूर हो जाने के बाद दूसरा सपना देखने के हौसले को हम जिंदगी कहते हैं। देखिए, आज है 19 जनवरी का दिन और आज की वीडियो में जितने भी प्रश्न हैं मोस्ट इंपॉर्टेंट है आपकी सभी परीक्षाओं के लिए, तो शुरू से लास्ट तक वीडियो बन रही है। और ये आज की वीडियो की जो PDF है इसको आप हमारे वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स से और हमारे Teligram चैनल से डाउनलोड कर सकते हैं। और जो लोग हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे और बेल आइकन जरूर प्रेस कर देंगे ताकि आने वाले सभी वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। और देखिए, वार्षिकांक दो हज़ार बाईस तेईस की PDF लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, वहाँ पे क्लिक करके आप पूरे साल 2022 के करंट अफेयर को जो है स्टडी कर सकते हैं, उसको डाउनलोड करके, ठीक है। देखिए, आज का हमारा पहला प्रश्न है कि किसे भारत का उप राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार यानी कि डिप्टी नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर नियुक्त किया गया है। तो देखिए, भारत के जो उप राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार यानी कि डिप्टी एनएसए नियुक्त किए गए हैं, इनका नाम है पंकज कुमार सिंह। देखिए, पंकज कुमार सिंह के बारे में बात करें तो ये जो है सीमा सुरक्षा बल जिसको आप बीएसएफ कहते हैं, इसके रिटायर्ड डायरेक्टर जनरल रह चुके हैं, ठीक है। और आपको बता दूं, पंकज कुमार जो है यानी कि पंकज कुमार सिंह जो है ये 31 अगस्त 2021 से 31 दिसंबर 2022 की अवधि तक इन्होंने बीएसएफ के उनतीसवें महानिदेशक के रूप में अपनी सेवाएं दी थी। तो ये इनका पुराना हिस्ट्री है, लेकिन अभी याद रखिए कि पंकज कुमार सिंह बन गए हैं भारत के नए डिप्टी नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर यानी कि उप राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार। और ये थोड़ा सा हम बीएसएफ के बारे में जान लेते हैं। देखिए, बीएसएफ जो आपका है, इसकी स्थापना 1 दिसंबर 1965 को हुई थी, हेडक्वार्टर इसका नई दिल्ली में है और इसके वर्तमान में डीजी हैं सुजोय लाल थाउसेन, ठीक है। ये आपके जानकारी के लिए बस था। अभी यहाँ पे बस इतना याद रखिए, सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ कि पंकज कुमार सिंह भारत के नए deputy national security adviser appoint कर दिए गए हैं। देखिए, यहाँ पे उप राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार की बात हुई है। देखिए, भारत के वर्तमान में जो राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार हैं इनका नाम है अजीत डोभाल। तो अजीत डोभाल वर्तमान में भारत के राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार हैं। और दूसरा प्रश्न है कि बिहारी में सीबी जॉर्ज को किस देश में अगले भारतीय राजदूत के रूप में नियुक्त किया गया है? तो देखिए, सीबी जॉर्ज को जो है अभी हाल ही में मार्शल आइलैंड नाम का एक देश है, वहाँ पर भारत के नए राजदूत के रूप में नियुक्त किया गया है। देखिए, सीबी जॉर्ज को जो है दो दो देशों की कमान मिली है। देखिए, सीबी जॉर्ज वर्तमान में जापान में भारत के राजदूत हैं, लेकिन इनको जो है इनके टोक्यो में निवास के साथ मार्शल आइलैंड में भी जो है भारत के राजदूत के रूप में नियुक्त किया गया है। देखिए, मार्शल आइलैंड हवाई और फिलीपींस के बीच मध्य प्रशांत महासागर में स्थित एक छोटा सा देश है। और जो मार्शल आइलैंड है इसकी राजधानी है मजूरो और मुद्रा यहाँ की है अमेरिकी डॉलर। राष्ट्रपति हैं डेविड काबुआ और यहाँ की ऑफिशियल लैंग्वेज है मार्शलीज और अंग्रेजी। और तीसरा प्रश्न है कि राष्ट्रीय स्टार्टअप दिवस 2023 कब मनाया जाता मनाया गया? तो देखिए, 16 जनवरी को हमने क्रम से दूसरा राष्ट्रीय स्टार्टअप दिवस मनाया, ठीक है। देखिए, पहली बार इस दिवस को 2022 में मनाया गया था और इसकी घोषणा पीएम मोदी के द्वारा पिछले साल की गई थी 15 जनवरी को, ठीक है। और उस घोषणा के बाद फिर 16 जनवरी 2022 को पहला राष्ट्रीय स्टार्टअप दिवस मनाया गया था। इसको नोट कर लीजिएगा। देखिए, भारत में स्टार्टअप की उपलब्धियों की सराहना करने के लिए इस राष्ट्रीय स्टार्टअप दिवस को मनाया जाता है।
और चौथा प्रश्न हमारा है कि भारत की जी ट्वेंटी अध्यक्षता के तहत पहली हेल्थ वर्किंग ग्रुप मीटिंग का आयोजन किस शहर में किया गया? तो देखिए, केरल की राजधानी तिरुवनंतपुरम में बिहारी में जी ट्वेंटी अध्यक्षता के तहत पहली हेल्थ वर्किंग ग्रुप मीटिंग का आयोजन किया गया था। और देखिए, हाल ही में केंद्रीय स्वास्थ्य और परिवार कल्याण राज्य मंत्री प्रवीण पवार और केंद्रीय विदेश राज्य मंत्री वी मुरलीधरन ने जो आपका जी ट्वेंटी का पहला हेल्थ वर्किंग ग्रुप मीटिंग था, ठीक है, तो इसका उद्घाटन समारोह जो था उसमें मुख्य भाषण दिया था। और इस तीन दिवसीय बैठक का मुख्य फोकस स्वास्थ्य आपात स्थितियों की रोकथाम, फार्मास्यूटिकल क्षेत्र में सहयोग और यूनिवर्सल हेल्थ कवरेज के लिए डिजिटल हेल्थ इनोवेशन पर जोर देना है। और देखिए, पांचवा प्रश्न बहुत ही इंपॉर्टेंट है। प्रश्न है कि अभी हाल ही में कोरबा ऑर्डिनेंस फैक्ट्री में क्लाशनिकोव ए के दो सौ तीन असाल्ट राइफलों का निर्माण शुरू हो गया है। आपको बताना है कि जो कोरबा ऑर्डिनेंस फैक्ट्री है ये किस राज्य में स्थित है और किस राज्य के किस जिले में स्थित है। तो देखिए, आपको बता दूं उत्तर प्रदेश में आपका ये कोरबा ऑर्डिनेंस फैक्ट्री स्थित है। देखिए, भारत और रूस ज्वाइंट वेंचर के तहत उत्तर प्रदेश के अमेठी जिले में कोरबा ऑर्डिनेंस फैक्ट्री में seven point six two M M Kalashnikov A K दो सौ तीन असाल्ट राइफलों के पहले बैच का उत्पादन शुरू हो गया है। देखिए, हाल ही में कुछ समय पहले पीएम मोदी ने इस कोरबा ऑर्डिनेंस फैक्ट्री का उद्घाटन किया था, पिछले साल किया था, ठीक है। देखिए, एक खास बात और है, आपने एक मूवी देखी होगी के जी एफ, कितने किस किस ने देखा जरा कमेंट बॉक्स में बताइए। देखिए, के जी एफ मूवी में इस राइफल का उपयोग किया गया था, ठीक है, जो के जी एफ टू चैप्टर टू था। तो मैं थोड़ा सा फिल्में देखता हूँ कभी-कभी मनोरंजन के लिए, आप भी देखा कीजिए, इससे थोड़ा सा मोटिवेशन मिलता है। लेकिन अच्छी फिल्में देखिए साउथ की, बॉलीवुड की फिल्मों में मोटिवेशन कम मिलेगा, अश्लीलता ज़्यादा मिलेगी। तो देखिए, याद रखिएगा कि जो आपका उत्तर प्रदेश का जो आपका अमेठी जिला है वहाँ पर कोरबा ऑर्डिनेंस फैक्ट्री स्थित है और यहाँ पर क्लाशनिकोव ए के दो सौ तीन असाल्ट राइफलों का प्रोडक्शन शुरू हो गया है। और सबसे खास बात कि जो आपका ये जो आपका कोरबा ऑर्डिनेंस फैक्ट्री है यहाँ पर ये प्रोडक्शन ए के दो सौ तीन असाल्ट राइफलों का जो है भारत और रूस के ज्वाइंट वेंचर के तहत किया जा रहा है, ठीक है। छठवां प्रश्न है कि किस भारतीय अमेरिकी को मार्टिन लूथर किंग और King grand parade special award से सम्मानित किया गया? तो देखिए, भारतीय मूल के एक व्यक्ति हैं कृष्णा ववीलाला, फोटो यहाँ पे दिख रही है इनकी। तो कृष्णा ववीलाला को Martin Luther King grand parade special award से भी हाल ही में सम्मानित किया गया है। और देखिए, अमेरिकी राष्ट्रपति जो बाइडेन ने हाल ही में ववीलाला को presidential life time achievement award से सम्मानित किया, ठीक है। और देखिए, प्रसिद्ध भारतीय अमेरिकी Krishna Vavilala foundation of India studies के संस्थापक और अध्यक्ष हैं और ये मूल रूप से भारत के आंध्र प्रदेश के निवासी हैं, ठीक है, इसको नोट कर लीजिएगा।
और सातवां प्रश्न है कि पीएम मोदी ने किस शहर में सांसद खेल महाकुंभ के दूसरे चरण का उद्घाटन किया? तो देखिए अभी हाल ही में पीएम मोदी ने उत्तर प्रदेश के बस्ती जिले में सांसद खेल महाकुंभ के दूसरे चरण का उद्घाटन किया है। देखिए पीएम मोदी ने 18 जनवरी 2023 को उत्तर प्रदेश के बस्ती में इस सांसद खेल महाकुंभ 2022-23 के दूसरे चरण का उद्घाटन वीडियो कॉन्फ्रेंस के माध्यम से किया था। और ये आयोजन बस्ती जिले में बस्ती से लोकसभा सांसद हरीश द्विवेदी के द्वारा 2021 में पहली बार किया गया था, ठीक है। 2021 से इसका आयोजन हर साल हो रहा है। और आठवां प्रश्न है कि राष्ट्रीय हरित हाइड्रोजन मिशन का लक्ष्य किस वर्ष तक प्रति वर्ष पाँच मिलियन मीट्रिक टन हाइड्रोजन का की उत्पादन क्षमता हासिल करना है? तो देखिए ये टारगेट ईयर 2030 है। देखिए जितने भी कोई भी मतलब अगर भारत ने लक्ष्य बनाया है, ठीक है, कि हम फला साल तक पेट्रोल में 20 परसेंट इथेनॉल मिलाएंगे या फिर कुछ और करेंगे, वो सारी चीज़ें इंपॉर्टेंट होती हैं, एग्जाम में पूछी जाती है। तो यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट प्रश्न है, ध्यान सुनिए कि राष्ट्रीय हरित हाइड्रोजन मिशन यानी कि नेशनल ग्रीन हाइड्रोजन मिशन का लक्ष्य 2030 तक प्रति वर्ष पाँच मिलियन मीट्रिक टन हाइड्रोजन का उत्पादन हासिल करना है। देखिए राष्ट्रीय हरित हाइड्रोजन मिशन को केंद्रीय मंत्रिमंडल ने 4 जनवरी 2023 को 19,744 करोड़ रुपए के व्यय बजट के साथ मंजूरी दी थी। और नौवां प्रश्न है कि हाल ही में किस संस्था ने बिजनेस कॉन्फिडेंस इंडेक्स जारी किया? तो देखिए बिजनेस कॉन्फिडेंस इंडेक्स को भारतीय उद्योग परिसंघ यानी कि सी आई आई यानी कि कॉन्फेडरेशन ऑफ इंडियन इंडस्ट्री ने अभी हाल ही में जारी किया है। देखिए भारतीय उद्योग परिसंघ ने बताया है इस रिपोर्ट में कि अक्टूबर से दिसंबर तिमाही के लिए नवीनतम C I I business confidence index सड़सठ दशमलव छः के मूल्य के साथ लगभग दो वर्षों में अपने उच्चतम स्तर पर पहुंच गया है। और ये पिछली तिमाही में बासठ दशमलव दो की वृद्धि है, जो कि बढ़ती वैश्विक अनिश्चितताओं के बावजूद भारत की स्थिति के प्रति अवसाद को दर्शाता है। और देखिए ये सूचकांक जो आपका है यानी कि बिजनेस कॉन्फिडेंस इंडेक्स जो आपका है, ये इंडेक्स देश के यानी कि भारत के सभी उद्योग क्षेत्रों और क्षेत्रों में अलग अलग आकार की 120 से अधिक फर्मों के सर्वेक्षण के निष्कर्षों पर आधारित है। दसवां प्रश्न कि हाल ही में किस संस्था ने survival of the richest report जारी की? तो देखिए इस रिपोर्ट को जानकर आप चौंक जाएंगे। इस रिपोर्ट को ऑक्सफैम ने जारी किया है। देखिए ऑक्सफैम इंटरनेशनल ने एक नए अध्ययन के अनुसार के एक नए अध्ययन के अनुसार जो है भारत में सबसे अमीर एक परसेंट लोगों के पास अब देश की कुल संपत्ति का चालीस परसेंट से अधिक हिस्सा है, जबकि नीचे की आधी आबादी के पास केवल तीन परसेंट संपत्ति है। यानी कि भारत में केवल एक परसेंट ऐसे लोग हैं जिनके पास भारत का कुल चालीस परसेंट पैसा है, ठीक है। इसको नोट कर लीजिएगा, ये एग्जाम में पूछा भी जाएगा। जबकि नीचे की आधी आबादी के पास केवल तीन परसेंट संपत्ति है। देखिए हाल ही में विश्व आर्थिक मंच की जो वार्षिक बैठक हो रही है कहाँ पर? स्विट्जरलैंड के दावोस में। तो वहाँ पर पहले दिन सर्वाइवल ऑफ the richest नाम का अध्ययन जारी किया गया और इस रिपोर्ट को प्रस्तुत किया किसने? ऑक्सफैम इंटरनेशनल ने।
और इस रिपोर्ट में कुछ और भी बातें कही गई हैं। देखिए, ये रिपोर्ट बताती है कि भारत के 10 सबसे अमीर लोगों पर 5% कर लगाने से बच्चों को स्कूल वापस लाने के लिए पर्याप्त पैसा मिल सकता है। और इसके अतिरिक्त यदि भारत के अरबपतियों को उनकी पूरी संपत्ति पर 2% की दर से एक बार टैक्स लगा दिया जाए तो ये अगले 3 वर्षों के लिए देश में कुपोषित, कुपोषण के शिकार बच्चों के लिए जो है चालीस हज़ार चार सौ तेईस करोड़ रुपए की आवश्यकता का समर्थन करेगा। और देखिए, भारत के 10 सबसे अमीर अरबपतियों पर 5% का एक बार का कर एक दशमलव तीन सात लाख करोड़ रुपए वर्ष दो हज़ार बाईस तेईस के लिए स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्रालय छियासी हज़ार दो सौ करोड़ रुपए और आयुष मंत्रालय तीन हज़ार पचास करोड़ रुपए द्वारा अनुमानित धन से वन पॉइंट फाइव गुना अधिक है, यानी कि डेढ़ गुना अधिक है। तो देखिए, ये भारत के जो अरबपति हैं उनके पास इतना पैसा है, मतलब जितना पैसा है उसके बारे में मैंने बता दिया कि उनका, उन पर अगर कितना टैक्स लगाया जाए तो क्या हो सकता है, क्या परिवर्तन लाया जा सकता है। वैसे देखिए, अगर आपके पास ईश्वर ने, भगवान ने दिया है आपको, तो आप जो है ज़रूर थोड़ा बहुत दान दक्षिणा किया कीजिए, ठीक है। और दान किसको दीजिए? गरीब को दीजिए, जो असहाय है, जिसका कोई नहीं है इस दुनिया में। देखिए, पहला प्रश्न आज का है आपके लिए क्वेश्चन नंबर का कि आर्मेनिया में भारत के नए राजदूत कौन बने, बताइए। और आपको बताना है कि हाल ही में किस कंपनी ने वीमेंस आईपीएल के मीडिया राइट्स हासिल किए हैं, बताइए। और वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम की 2023 की वार्षिक बैठक की थीम क्या है, बताइए। सबसे इंपॉर्टेंट प्रश्न है, नहीं बताया तो कल का वीडियो देखिए, उसको रिवाइज कर डालिएगा। चौथा प्रश्न आपके लिए, कौन सा देश अपने पचहत्तरवें स्वतंत्रता दिवस पर भारत के पहले पीएम जवाहरलाल नेहरू के चित्र सहित एक डाक टिकट जारी करेगा, बताइए। और आपको बताना है कि इस सार्वजनिक क्षेत्र के बैंक ने किसान पुष्पक योजना के तहत गरुड़ एरोस्पेस के साथ भागीदारी की है, बताइए। और हम बात करेंगे कल के पूछे गए सभी क्वेश्चन के क्षेत्रों की। देखिए, कल का पहला प्रश्न है कि केरल का कौन सा जिला भारत का पहला संविधान साक्षर जिला बन गया है? तो देखिए, केरल का ये जिला कोल्लम है। और देखिए, भारत का जो ओडिशा राज्य है, यहाँ पर डा, डाट फेस्ट फेस्टिवल का आयोजन किया गया था। और देखिए, जो आर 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 फिल्म है, इसने क्रिटिक्स चॉइस अवार्ड 2023 में बेस्ट फॉरेन लैंग्वेज अवार्ड जीता है। और देखिए, अभी हाल ही में गूगल ने खसाब दादा साहेब जाधव, जो कि भारत के बहुत ही फेमस ओलंपियन थे, तो इनको एक विशेष डूडल के माध्यम से श्रद्धांजलि इसने दी थी। और मिस यूनिवर्स 2022 बनी है आर बोनी गेब्रियल, इसको नोट कर लीजिएगा, ये अमेरिका से हैं। और मिस यूनिवर्स 2022 कंपटीशन संबंधित बहुत सारे इंपॉर्टेंट फैक्ट तो मैंने परसों बताया था, तो परसों का वीडियो देख के उसको रिवाइज कर डालिएगा। और इसी के साथ आज का वीडियो समाप्त होता है। जय हिंद।